बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम अस्तलामुलेकुम सेवन्त ग्रेट कैसे हैं आप सब? उमीद है के आप सब अच्छे और खेरियत से होंगे ओके सेवन्त ग्रेट आज हम अपने उर्दु की क्लास में एक नया सबख शुरू करने जा रहे हैं तो आप सब अपने किताबे खोलें यह है आपका पेज नमबर 38 ओके सेवन्त ग्रेट तो ये है आपका पेज नमबर 38 आज हमारे सबख का उनवान है महनती 20 ठीक है site ग्रेट इस सबख में हमें 20 की महनत और मुझा के बारे में बताया गिया है हमें पता है कि हर काम्याबी और कामरानी की जमानत महनत और मुशकत है तो इसी नजम में भी शायर एक चोटी सी 20 की महनत और मुशकत के बारे में हमें बताता है कि 20 जो कि एक बहुत ही चोटी और एक बहुत ही नाजुक मखलूख है लेकिन इसके बावजूद वो मेहनत और जदुजहत से नहीं गबराती हर वक्त वो अपने काम और कोशिश में मसरूफ होती है और मसरूफ रहती है तब ही जो है वो जो भी काम होता है वो बहुत भी सरनजाम दे पाती है ठीक है तो इस नजम में आज हम इस मेहनती 20 के बारे मे पढ़ेंगे जो दिन बर अपना काम करती रहती है और मेहनत से नहीं उकताती और मेहनत से नहीं गबराती ठीक है तो एक पेरिग्राप की मैं पढ़ाई करूंगी और साथ में उसकी जितनी भी जो है वो यहाँ पर अलफाज मानी है और इसकी जो है वजाहत है वो साथ में मे बुक्स की तरफ देखे, महनती चुवेंटी, ये बोली बाली चुवेंटी, बोली बाली का मतलब है बहुत सीधी सादा, सादा मिजाज बाली चुवेंटी, पिरती है दिन बर रात बर, दिन बर यानि तमाम दिन ये पिरती रहती है, गूमती रहती है, करती है महनत किस ख़द शायर कहता है कि ये चोटी और भूली बाली बहुत सीधी सादा चुवेंटी जो है ये दिन बर महनत करती रहती है और किस ख़दर मतलब इसका मतलब है कि बहुत ज्यादा महनत करती है पूरा दिन ये महनत करती रहती है जाती है केतो की तरफ लंबी कतारे बांद कर 22 में ये भी खुबी होती है कि इन में इतिफाक और ये इतिहाद का जो जजबा होता है वो बहुत ज्यादा होता है जो भी काम करते है ये अपने इतिफाक से करते है तो इतिफाक एक ऐसी चीज़ है कि दुनिया में जो भी काम इतिफाक से किया जाता है वो हमेशा कामयाब होता है और वो हमेशा जो भी मुश्किल से मुश्किल काम होता है इनसान उसको आसानी से साथ कर सकता है ठीक है तो शायर कहता है कि ये कैतो की तरफ जो है वो लंबे लंबे कतारे बांद कर चले जाते है पिर गर पलट आती है ये वापिस आती है पलट का मतलब है वापिस आना दाने उटा लाती है ये गल्ले से बर लेती है गर बर लेना यानि जमा कर लेना धेर जमा कर लेना एक चीज़ का करती है क्या लंबे सफर ये बोली बाली 20 इस पहले जो पहला जो हमारे पास ये बंद है इसमें शायर कहता है कि एक सीधी साधा 20 एक सीधी साधा भूली मिजज़वाली 20 दिन बर बहुत ज्यादा महनत करती रहती है ये कैतो की तरफ चलती है, लंबे-लंबे गतारे जो है वो उन्होंने बनाए होते है, कैतो की तरफ जाते है, कैतो से जो है वो मुख्तलिफ चीजे जो अनाज जो गल्ले ये कानिक जो भी चीज जो है उनको मिल जाते है तो ये उटाकर जो है अपने गर की तरफ पलट आती है, पलट का मतलब है वापिस आना और ये जो है वो अपने खुराक की चीज़े जमा कर लेती है ठीक है रखो कुई शेड ढांकर ढांकर चुपाना मतलब अगर आप उन से कुई चीज चुपा भी ले मिल जाती है उसको खबर तो ये डून लेती है ठीक है ले जाती है ये कुछ नगुछ वो खुश्च हो या हो तर अच्छा इस लाइन में जो है वो शायद ये बताता है कि अगर हम कुई चीज चुपा भी लेते हैं तो उनको कही न कहीं से खबर मिल जाती है क्योंकि ये गुमती रहती है और वो कानी कि कोई भी चीज हो तो ये उस तक पहुंद जाती है और ये कोई न कोई चीज जो है उटालाती है चाहे वो खुश्ख हो या गिला हो बु सून्गर बढ़ती है ये मतलब जहां भी खुराक की चीज होती है वो सुंग सुंग कर उसको वो बू आ जाती है जब उसको किसी चीज का स्मेल आता है तो वो उसकी तरफ बढ़ती रहती है दिवार पर चड़ती है ये जितने है नन्ने जानवर उन सब में आती है नजर केसी निराली चुवेंटी ये बोली बाली चुवेंटी निराली चुवेंटी अनोगी चुवेंटी ठीक है इसमें जो है वो ये दूसरा जो हमारे पास शायर जो है वो इस बन में कहता है कि अगर हम कोई चीज जो है उससे चुपा लेते हैं चुरा लेते हैं तो पिर भी जो है वो उसको जो है कही न कही से स्मेल जो है वो आ जाता है और वो वही तक जो है वो पहुँ जाती है तो इस नजम में 20 की महनत और उसकी जो है वो बहुत ज्यादा महनत से काम करने का जो है वो सबख दिया गिया है महनत से शर्माती नहीं, मुश्किल से गबराती नहीं, कैसा ही बारी काम हो करने से उक्ताती नहीं उक्ताती का मतलब है उक्ता जाना थंग आ जाना, ठीक है रहती नहीं बेकार ये हैवा की हो श्यार ये सुस्ते उसी आती नहीं, सुस्ते उसे बाती नहीं, बाती बाना, पसंद आना कि मतलब जो है वो मेहनत मतलब जितनी भी मेहनत करती है चाहे वो दिन हो चाहे वो रात हो चाहे वो मतलब किसी भी जगा पे हो ये मेहनत से नहीं शर्माती हर जगा पर ये आगे बढ़ती रहती है कोई भी मुश्किल काम हो तो ये उसे नहीं गबराती चाहे वो कोई चीज जो यह वो इपने साथ ले जाने से यह तंग नहीं आती नहीं तक जाती ठीक है? अच्छा यह साथ में यह तर्ड लायन में यह जी भी बतायागिया है कि यह बिलकुल बेकार यह बैठती नहीं है मतलब कही न कही जो है वो ये काम में मशरूफ रहती है अच्छा सुस्ती उसे अच्छी नहीं लगती पसंद नहीं आती अब फारग बैटना या जो है वो मतलब खाहिलों की तरह कोई काम नहीं करना ये चीज उसको पसंद नहीं आती है अकल वाली 20 ये बोली बाली 20 तो ये ज मुश्किल से मुश्किल काम की तरफ बढ़ती रहती है उसको जो है वो कभी भी ये फारिख बैटना या सुस्ती और काहली पसंद नहीं होती हमेशा महनत करती रहती है और मुश्किल से मुश्किल काम की तरफ जो है वो आगे बढ़ती रहती है तो इस नजम मेशायर ने हमें बाराति नहीं महनत से नहीं गबराती हर वत काम करती रहती है और आगे हमेशा आगे बढ़ती है और जो भी काम हो इसके लिए मसलसल महनत और जड़जहत से काम लेती है ठीक है तो आपने क्या करना है इस नजम के जो है वो पड़ाई के बाद इसके जितने भी मुश्किल अलफाज माने है उनको याद करना है और उसको जो है आपने दोहराना है ताके आपके लिए जो है वो बाद में आसान हो जाए ठीक है